हुआ आज हम सीखने वाले हैं टूटी ड्राइंग तो जैसा की ग्राइंग में दिख रहा है एक साइट इसे हमें एक साइट के बनाएंगे फ्लान यह इस्टार्ट करते हैं यह फ्लान है तीज वाई चालिश का तो आ यह स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसे बनाने के लिए लाइन कमांड का यूज़ करते हैं अब इसे हम तीज फिट ऐसा और और इंटल में ले लेंगे इस बनाने के लेंगे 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 ल यह इसे हमें हाल से 40 फिट लेगने हैं 40 फिट इंटर यह हो गया है अब इसमें वाल ठिकने समझेने वाले हैं 9 इंची तो आपसेट कमांड लेंगे आपसेट कमांड के बाद यह 9 इंची इंटर इंटर 9 इंची राइट रिक शरी थोस्ते यह अपसेट 1 फिजल लेंगें यह तो आपसेट कमांड लेंगें 9 इंची वाल इसे भी नाव इंची कर लेंगे अब इसके बाद हमें करना है यह बेट्रूम बनाने बारा भी बारा का और यह जारा पिट चेंचे डुबारा तो सबसे पहले बारा इंच का बेट्रूम साइड भी और इस साइड भी अंदर गह रही होगा इसलिए हम यहां से लेंगे यह बारा पिट इंटर इसाइड पारा इंटर अब यहां यहां वाल है नौ इंची वाल है इसे नौ इंची कर लेका है नौ इंच वाल इस वारड़ का है इसे कि अब देख बारा है बारा वाई बारा तो इसे हम यहां से बारा कर लिए और यहां से यह है इस साइट से ग्यारा फिट छे इंच इंटर अगर यहां वाल है नौ इंच वाल और यहां से भी वाल है नौ इंच वाल और टॉइलेट है चार वाई आठ का तो तो टॉइलेट हो जाएगा चार वाई आठ का कि यहां से करेंगे हम कि आठ इधर पर आठ पिट इंटर कि आठ पिट यहां से किना इंच इवाल अब इस लाइन की जड़ात नहीं हम उसे ट्रीम कर देंगे ट्रीम के रिए इस लाइन की जड़वत नहीं है यह लाइन की जड़वत नहीं हमको और इस तरह से यह टॉइलेट और बेड्रूम तयार हो चुका है कि अब हम कि और अल बना लेंगे वी इस पिट इंटू बारा फिट चैंज का है तो तो कि इस पिट इसकी चौड़ा ही होटे कि यह लाइन भी ट्रीम करना पड़ेगा है कि यह डबल इंटर करते हैं यह लाइन हम ट्रीम कर देंगे कि अब इसके बाद हम आपसेट लेंगे आपसेट लेने के लिए यह भी इस पिट कर लेंगे 20 इंटर कि यह भी इस पिट दिखा रहा है अब इसको 9 इंच लेंगे 9 इंच यह यहां का वाल होगा इस तरह से फिर इसे ट्रीम कमाड़ का यूस करके हम इसे ट्रीम कर लिए इसे ट्रीम कमाड़ का यूस करके से हम ट्रीम कर लिए कि यहां किचंगर अर्ट इंटू आइट इंटू बारवेट शेंज कर गारा तो बारवू फिट शेंज दिखेंश की गयरा है जोड़ी इस लोग वारव फिट शेंज का यहां से 12 फिट चेंच रहें 12 फिट रहें लेचेंच इंटा इसलिए हमसे एक्स्टेंड करके जोड़ दिए एक्स्टेंड के लिए एक कमांड होता है इस इंटा और इसे इस लाइन को भी सेलेक्ट करेंगे इस लाइन को भी सेलेक्ट करेंगे और एक्स्टेंड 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 करेंगे और लाइन कमाण लेकर गूलक नहां यसे भी सिल्ख्ट झालूंत कमेड़ां से निए further य हो जो गया रस्ति हो कि यह लाइन जोई होगी अब हम इसे आपसेट कमाल लेके ओ इंटर करके हम डवल इंटर करें डवल इंटर के बाद इसे हम नो इंची वाल करें तो यह हो गया हम देख पारा हैं जिससे कि आप किचन भी 12 फिट चेंज की घराई यह हो गए यह किचान हो गए अब हमारे पास यह बचा ड्रॉइंग रूम ड्रॉइंग रूम और पार्किंग एरिया ड्रॉइंग रूम का साइज है 12 इंटू 13 विट तो नहींतों के तो आप इसे तो टूम कर लेंगी सबसेपाल है कि हाथ ड्रॉइंट अ यहीं एंसे हम प्रिंग कर लिए है कि अब हम इसे पारा फिट इंतू तेगा कि ऑप सेट हमांड जेंगे दोस्तों ओ ड्रॉइंटर को दभल एंटर है को दोड़ उन्टर यह इदर 12 इंटर और 9 इंच की वार नो इंच वार बागी बच्चे लाइन को ट्रीम करेंगे ती डॉबल इंटर करने के बाद हम आसानी से ट्रीम करेंगे इस प्रकार दोस्तों है ड्राइंग रूम भी हमारे पास अब पार्किंग एरिया भी बन चुका है अब अब हमें इससे डॉर लगाना पड़ेगा तो डॉर के लिए सक्से पहले तो हमें इससे डॉर ऑफसेट कमांड का यूज करेंगे कि अपसेट कमांड का यूज करने के बाद हम इस पॉइंट पर किरें करके तीन फीट का डॉर तक तीन बीट इंटर करने के बाद हम इस से तीन फिट इधर कर लेंगे इधर कर लिए कि यहां से भी तीन लेट और उर वाण जोस्तों कि ये तीन भेट इसको भी कर लेंगे और तीन भेट इसे भी कर लेंगे कि दूस्ता अब कि बाद बच्चे लाइन का हूं कांड देंगे डिलीट क्रिम कमांड का यूज़ करेंगे टियार डाव इंटर यूज़ से ट्रीम कर देंगे और आँए इसे वी तीम करेंगे लाइन भी एक्स्टा होगा है इसे वी दिलीट करेंगे लेक्ट और टिलिट इंटर की पेस करेंगे दोस्तों बातरों में युक. कड़र वाजा बोफिट पर शेंज लेंटर अधिल करेंगे मैं दोफिट शेंज वेंटर को इसे युण है। इसे वी टिम करेंगे कि यह दो होगे दोस्तों है अब हम हम में डॉर करने मान करेंगे में डॉर सेंटर में है तो सेंटर लेने के वह सबसे पहले ला कौन करेंगे हैं लाएन कमांड कर करेंगे इसका मिट पॉईट पोईटं देख नहीं रहा है तो हम सेटिंग में जाकर इसे ओन कर लेंगे हैं तो यह इसनेप सरकल पर जाकर हम इसे किलिक करेंगे तो यहां पर आ जाएगा मिट पॉइंट मिट पॉइंट का पहुं करें और हम यहां मिट पॉइंट सरकल से हम इंची करके से बराबा करेंगे अब में डॉर होता है चार फिट का हम ले लेंगे तो चार फिट के लिए सेंटर पाइंट से इधर दो फिट दो फिट इंटर तो फिट इस साइड तो फिट इस साइड चार फिट के लिए टीर डबल इंटर करेंगे पीं करेंगे में में डॉर में डॉर भी ड्राव हो गया है अब हम इससे कुछ इस तरह डॉर लगा लेंगे दोस्तों इसके लिए हम करेंगे तूल्स वार का यूजट रहा है तूल्स बार का यूज़ करिए लिए तो और है को इंट्रू इमनल इकतर को से लेक्ट आधिंगे सिलेक्ट करने के बाद हम इससे कहीं भी रख देंगी अब इसके बाद हम इसे कत पर कि क्लोस कर देंग वहां जी दॉर आगे है अब इस टोर को सिलेक्ट करेंगे दौर को सिलेक्ट करने के बाद इसे हम 90 घरी कर लेंगा पर नाइंटी डिग्री के करने की बार तो तीं इन्च का आपसेट लेना परीगे दोस्तों सबसे पहले तो हम यह आपसेट लेए इन इंच इदर In चिए सब्सक्राइब बाइब काइब mo एक से अदोधर्ट हो आपना मैं घिसे हम एकम एक्स КарFF deber बाहिसे हमें 10 कमान का युश करकिर यलो खिंख इंतर एक्स्टेंड कमार्ड का यूसर नहीं से मिलादी आविसे त्रीम डिकलेंगे टी और डॉबलेंट ट्रॉबलेंट ट्रॉबलेंट इसे त्रीम कलेंगे इसे नहीं कि एक्स्टेंड कमान का यूसका थे मिलादी आविसे त्रीम कमान का यूसको कि मिला एक्स दीक एक्स डालय आप इसस्ता हार आप य09 Stage विस स्टर टीबकर ट्रीम कर आप्स दीक that यह डालय प्रॉडींटㄍ सर्holes को अचतीक करूंष को करके कॉपी करेंगे कॉपी के लिए सब्सक्राइब किसी भी एक पॉइंट को पकड़ करके हम इसे एफेट दवा के और तो ऑन करके हम इसे यहां लग देंगे कि और इसे भी झालकों यहां लग देंगे फिलाल तो इसे रोटेट करना पड़ेगा आद इसे हम सब्सक्राइब करेंगें इसे हम क्मांडे का यूज करके कि यहां लग देंगे खुछ इस्टरा форм इसे कि लिक करके इसका साइज कि ऐसा करें और इसे भी हम साइज अनुसार कर लिए और इसी तरह हम सभी मेंडोर अपलाई करेंगे बात्रूम में भी रूम में भी इस रूम में भी मेंडोर में भी तो अब में ड्रॉ में ड्रॉ करने के लिए है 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 इसे रोटेट कर लेंगे अब अब दबा देंगे और तो के लिए है अब हम इसे कॉपी कर लेंगे कोपी कमाड का यूज करके अब हम इसे कुछ इस तरह है और इसे हम डायरेक्शन चेंज करेंगे अब फिर हम इसे सेलेक्ट करके कापी कर लेंगे कापी करने के बाद हम इसे इसे नहीं लालेंगे अब हम इसे चोटा कर देंगे और इसे भी हम छोटा कर देंगे कुछ इस्तर इस तरह में दो ड्रा हो जाएगा दोस्तों इस तरह से ड्राइंग कंप्लीट हो गया था दोस्तों अब इसे हम नेम दे देंगे टेक्स्ट कमांड का यूज करेंगे टेक्स्ट और यहां कहीं भी हम इंटर कर देंगे और एक साइज देंगे इस साइज अब इसके बाद हम इसे कुछ ज्यादा कर लेंगे जैसे है यूजर कर लेते हैं हैं आउज ईच अब इसमने लिखते ही एंगे भेटरूम अ बैटरूम हूं जो सब्सक्राइब है आफ दूब करके हमिसे कपिटल कशन proportion पली 둘 हम बैटरूम hai इंटर की प्रेस करेंगे इंटर की प्रेस करने के बाद हम इसे 12 इंटू 12 फिट का है तो हम इसे 12 फिट करेंगे 12 इस पर देंगे 12 फिट और परके हम कहीं भी क्लिक कर देंगे कुछ से डीक हागा वह मुझेसे इसे एक करके और कहीं इंटर कि प्रेस्ट करेंगे आए तिलिड़ झाल झाल सफिक पर शश्र तरह पकड़ के इसे यहां भी तुकरते यह यहां भी रखते ही नवन हाब आप के ओंद एक सब्सक्राइब भी यथे इसे कर ल multif आ इसका साइज क्या है दोस्तों इस देखते हैं डापिट सेंज इन्टर बाड़ा मनेंटश इसे ज्यारा फिट चेंज करेंगे, ज्यारा फिट, और यहां शिक्स, शिक्स फिट, इन्टु बारा, इसे छोड़ देंगे, अब टॉइलेट साइज क्या है दोस्तों, चार इन्टु आठ, इसे फिर से डबलेट, क्लिक करेंगे, अब इसे हम टॉइलेट नाम देदेगे, टॉइलेट, टॉइलेट, इसका साइज है दोस्तों, 4 फिट, इन्टिफरेस, एक, इन्ट इन्ट, आठ, इसका साइज है दोस्तों, कुछ इसका है अब यहां कुछ जम नहीं पार है इसलेक्ट करके रोटेट करें नहीं कहीं भी पकड़ की कहीं है कि देखने में कुछ अठा लगी जाए इसे यहां भी इंटर की प्रेस करेंगे यह यह आप इंतो बार पीट शेंच का की चैन, आप इंतो बार पीट शेंच की चैन, की चैन, आठ फेट इन्टू 12 फेट शेंज 12 फेट 6 इंच कुछ इस्ता है अब हम इसे इसे विंटर की प्रेश कर लेंगे हाल 20 फेट इंटू 12 फेट चैंज यह हॉल होगा दोस्तों अब इस पिट इंटू 12 फेट चैंज इस यहां कर लेंगे और इसे हम 12 फेट कर लेंगे 20 फेट कर लेंगे दर के फेट 20 फेट इस पेश देदिन कहीं भी क्लिक कर देंगे यह यह जो यह जो जो तो 12 फेट इंटू 13 फेट थे जो जो गज़न तो Pin डॉन दॉन दॉन द्लाइंग दॉन कि बारा पिटिंटु तेरा पिटा यह होगा है दोस्तों और यह होगा अपना पार्किंग यह दिया दोस्तों कि अब हम यह अब हम यह इन लाइनों को जिसकी जरूरत नहीं हम इसे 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 बिस्ट करके डिलेट अब यहां पर हम दोस्तों गेट बनाने के लिए हम सबसे पहले चेंटर लाइन आएंगे लाइन कमान का यूज करके लाइन कमान के यूज करेंगे फिर से लाइन कमान के यूज करेंगे और यहां नौ इंची कर लेंगे नौ इंची यह एंटर लाइन ड्रौ हो गया अब इसे ऑफसेट कमान की सायता से हमसे छे फीट इधा 6 फित साई 6 फित साइड 12 फित का गτιेट होगे दोस्तों इस तरह कर लें को कि अम इस्यंके आलाइन कमान का यूज करके यहां मैं आम एफ युज करके हैं इसे लाइन कमान के यूज कर लिए और इस कोने से बगड़के इस कोने तक के हम मिला देंगे और बाकी बच्छे लाइन को हम ट्रीम कर देंगे रहे हैं यह हो जाएंगे कुछ इसका ट्रीम अब हम इसे टिलेट कर देंगे लाइनर का यूज़ करके इस इसकॉरन लाइनर का यूज़ करेंगे इस को नर पर क्लिक जीष को लाइनर का यूज़ करेंगे इस कॉर्नर को क्लिक इस कॉर्नर को क्लिक और ये कुछ इसता है ये ड्राइंग कम्प्लीट होगी दोस्तों तो वस आज के लिए इतना है